अगनीपत योजना पर बवाल के बीच सेना का बड़ा एलान एलान से थम जाएगा अगनीपत पर मचा घमा सान अगनीपत की अगनी को बुझाने के लिए पी-एन में फैस्टा लिया 24 जून से शुरू हो जाएगी अगनी वीरों की भरती प्रक्रिया सिर्फ 48 घंटे में लिये गए फैसले की बड़ी ख़वर आई सरकार ने अगनीवीरों की अधिक्तम उम्र भी बढ़ाई एक तरफ जहां पूरे देश का युवा अगनीपत स्कीम को लेकर विरोध प्रदर्शन कर रहा है वहीं बिना कुछ बोले शांत बैठे देश के प्रदान मंतरी मोदी ने कुछ ऐसा एलान कर डाला कि अब युवाओं का प्रदर्शन खुद बखुद बंद हो जाएगा और वो तमाम युवा जो सरकों पर उतर कर इस स्कीम का विरोध कर रहे थे वो समझ जाएंगे कि ये कितनी फायदे की स्कीम है देश का युवा जहां सेना की भरती को लेकर पिछले कई सालों से इंतिजार कर रहा है तो इस बीच उनका इंतिजार खतो होने वाला है और अगले दो दिनों के भीतर भरती प्रक्रिया की एदू सूचना जारी हो जाएगी अगनीपत स्कीम की घोशना होने के बाद विपक्ष के साथ साथ देश के सभी युवाओं ने इसका विरोध जताया था लेकिन पियम मोदी ने इस मामले पर किसी भी तरह की कोई टेपणी नहीं की थी लेकिन बीते 48 घंटों के अंदर देश में हो रहे उगर बवाल के बाद अंधरी अंदर सेना प्रमुख से भरती को लेकर बड़ा एलान करवा दिया थल सेना प्रमुख मरोज पांडे ने शुक्रवार को कहा अग्मीपत योजना के तहट 2022 के लिए आयू सीमा को 21 वर्ष से बढ़ा कर 23 वर्ष करने का निर्णे और निवाओं को अफसर प्रदान करेगा जो सेना में भरती होने की तयारी कर रहे है लेकिन पिछले दो साल से COVID-19 महामारी के कारण ऐसा नहीं कर पाए सेना में भरती के लिए उम्र में एक बार की छूट देने के सरकार के फैस्टे के बाद भरती प्रक्रिया की खोशना जल्द की जाएगी दो दिन के बाद ही नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा 24 जून से वायूत सेना की भरती प्रक्रिया शुरू हो जाएगी अगर आपको नहीं पता है कि क्या है अगनिपात योजना जिस पर विरोध हो रहा है तो आपको बता दे केंद्र की अगनिपाति योजना के तहट इस साल 46,000 योजना को सहस्त्र बलों में शामिल किया जाना है योजना के मताबिक योजना के भरती चार साल के लिए होगी और उन्हें अगनिवीर कहा जाएगा अगनिवीरो की उम्र 17 से 21 साल के बीच होगी और 30 से 40,000 प्रति महीने वितन मिलेगा योजना के मताबिक भरती हुए 25 फीजदी युवाओं को सेना में आगे मौका मिलेगा और बाखी 75 फीजदी को नौकरी छोड़नी पड़ेगी रोजगार के पहले वर्ष में एक अगनिवीर का मासिक वेतन 30,000 रुपए होगा और हाथ में 20,000 रुपए आएंगे क्योंकि 9,000 रुपए सरकार के बराबर योगदान के साथ एक कोश में चले जाएंगे जो रिटायर होने के बाद मिलेगा इसके बाद दूसरे, तीसरे और चोथे साल में मासिक वेतन 33,000 रुपए, 36,500 रुपए और 40,000 रुपए होगा हर अगनिवीर को सेवानिधी पैकेज के रूप में 11,71,000 रुपए की राशी मिलेगी और इसे आयकर से छूट दी जाएगी नई उजना के तहर चार साल के कारिकाल में लगभग धाई महीने से 6 महीने की प्रस्टिक्शन अभीधी भी शामिल होगी फिलाल सिना प्रमुख और पिया मोधी के एहम और युबाओं के हित में लिये गए इस फैसले पर आपका क्या कहना है हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं साथे साथ इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि छात्रों के बीच जो कंफ्रत बनी हुई है वो दूर हो सके और छात्र समझ पाएं कि आखरकार अगनी पाति स्कीम उनके लिए फायदे मन है प्यूरो रिपोर्ट अपना उतर प्रदेश आपको ये खबर पसंद आई है तो ऐसी और भी खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें साथे साथ सबसे पहले खबरों के नोटिफिकेशन के लिए नोटिफिकेशन बेल बजाना बिलकुल न भूलें साथी खबर को फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो करना न भूलें साथी साथ इस खबर को ज्याता से ज्यादा शेयर भी करें